हेलो अगेन स्टूडेंट्स, आपको एक और Illustrations, इलस्ट्रेशन में से मैं एक और आपको प्रॉब्लम कराना चाहूँगी और प्रॉब्लम है इंटरेस्ट ऑन कैपिटल की, यानी पूंजी पर ब्याज विभिन्न तरीकों से, अलग-अलग तरीकों से आपसे पूछा जाएगा तो आप कैसे फाइंड आउट करेंगे। अब यहाँ पे अरुण और वरुण दो पार्टनर्स हैं और दो पार्टनर जो हैं वो दोनों बराबर बराबर में हिस्सेदारी है और जो उनकी कैपिटल है पहले वाले की अरुण की चार लाख अस्सी हज़ार है और वरुण की पाँच लाख चालीस हज़ार है। अब ये कैपिटल एक अप्रैल की है, लेकिन एक अक्टूबर को उन्होंने क्या डिसाइड किया कि जो उनके फर्म की पूरी टोटल कैपिटल है वो कितनी होनी चाहिए, दस लाख रुपए होनी चाहिए। और ये इस दस लाख को कंट्रीब्यूट करने के लिए वो बराबर बराबर में पैसा लाएँगे, to be contributed equally by both of them. अब वो कह रहे हैं उनकी पार्टनरशिप डीड में कहा कि इंटरेस्ट ऑन कैपिटल जो है वो छः प्रतिशत की दर से जो है वो छः प्रतिशत की दर से उनको दिया जाएगा। तो हम कैसे कैलकुलेट करेंगे, चलिए अब पहले सबसे पहले हम लोग क्या करेंगे कि अरुण की कैपिटल को एक अप्रैल से तीस सितंबर तक, तीस सितंबर तक क्यों? क्योंकि एक अक्टूबर के बाद कैपिटल जो है वो बदलने वाली है। तो चार लाख अस्सी हजार अप्रैल से लेके सितंबर तक गिनो, अप्रैल मई जून जुलाई अगस्त सितंबर, छः महीने, यानी चार लाख अस्सी हजार पे छः प्रतिशत और छः महीने आप कैलकुलेट करेंगे तो आपका चौदह हजार चार सौ आ जाएगा। लेकिन एक अक्टूबर 2015 से 31 मार्च तक वो पाँच लाख रुपए और लाएगा। क्यों लाएगा पाँच लाख रुपए और? क्योंकि उन्होंने कहा कि जो उनके फर्म की कैपिटल है वो कितनी, दस लाख और हो जानी चाहिए। तो उन्होंने कहा था वो बराबर बराबर लाएँगे तो पाँच ये लाएगा और पाँच दूसरा लाएगा। तो अब क्या हुआ कि पाँच लाख पे छः प्रतिशत की दर और एक अक्टूबर से इकतीस मार्च तक कितने छः महीने हुआ तो आपका पंद्रह हजार आया। यानी अरुण की कैपिटल जो है उस पे पहले चार लाख अस्सी हजार पे, फिर पाँच लाख पे छः छः महीने की दर पे, छः छः महीने के लिए और छः प्रतिशत की दर से आपने इंटरेस्ट फाइंड आउट किया तो उसका टोटल इंटरेस्ट ये निकला। और वरुण की भी बिल्कुल हम वैसे ही करेंगे, एक अप्रैल से सितंबर तक पाँच लाख चालीस हजार पे छः प्रतिशत पहले ही दे रखा है और सिक्स बाई ट्वेल्व हमारे मंथ्स हैं, तो ये फाइंड आउट किया। और अगला पाँच, क्योंकि कैपिटल उन्होंने क्या कहा था कि उनके फर्म की कैपिटल दस लाख होगी और वो दस लाख ये बराबर बराबर लाएँगे, तो पाँच वो लेकर आया, पाँच ये, तो इस पर भी छः प्रतिशत की दर से छः महीने के लिए निकालेंगे। तो ये तो अरुण की कैपिटल पे बना twenty nine thousand four hundred और जो वरुण है उसकी कैपिटल पे बना इकतीस हज़ार दो सौ। तो ये जो थे आपका इंटरेस्ट ऑन कैपिटल है। इस इलस्ट्रेशन को भी आप जो है वो अपनी नोटबुक में करेंगे, टॉपिक डालेंगे इंटरेस्ट ऑन कैपिटल। ठीक है, तो ऐसे दो चार Illustrations मैं आपको समझाऊंगी और आप उसको अपनी नोटबुक पे लिखेंगे।